Subscribe now for all the latest and trending updates.
YouTuber Elvish Yadav अक्सर ही किसी न किसी खास वजह से सुर्खियों में बने रहते हैं। हाल ही में जेल से बाहर आए Elvish को बड़ी संख्या में लोग फॉलो करते हैं। बिग बॉस OTT 2 जीतने के बाद उनकी लोकप्रियता में गजब का इजाफा भी देखने को मिला है। यूट्यूबर अपने व्लॉग्स के जरिए भी फैंस को खुद से जुड़ी जानकारी देते रहते हैं। अब हाल ही में Elvish ने जेल में पांच रातें बिताने पर चुप्पी तोड़ी है। यूट्यूबर ने बहुत बड़ा बयान दिया है। लोकप्रिय यूट्यूबर पर पार्टियों में सांप का जहर बेचने का आरोप लगाया गया था और बाद में उन्हीं आरोप के चलते उन्हें गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद Elvish को 14 दिन की हिरासत में भेज दिया गया था। हालांकि बाद में उन्हें रिहा कर दिया गया। अब हाल ही में एक ब्लॉग में Elvish ने फैंस के साथ एक लाइव सेशन किया था, जिसमें वो फैंस के सवालों के जवाब देते हुए नजर आए। इस लाइव सेशन के दौरान एक फैन ने Elvish से जेल में गुजारे गए पलों को लेकर कुछ सवाल किया। इस पर यूट्यूबर ने चुप्पी तोड़ते हुए कहा कि भगवान न करे कोई जेल जाए, बस इतना ही कहना चाहूँगा। यूट्यूबर ने कुछ अन्य सवालों के भी जवाब दिए, जिसमें abhishek malhan उर्फ फुकरा इंसान के साथ उनके विवाद पर एक सवाल भी शामिल था। उन्होंने इस खबर का खंडन किया और कहा कि दोनों के बीच कभी झगड़ा हुआ ही नहीं और जब भी वो शूटिंग के दौरान मिलते हैं वो अच्छे से मिलते हैं और उनके बीच कोई मनमुटाव है ही नहीं। वर्क फ्रंट की अगर बात की जाए तो Elvish वर्तमान में अमेजॉन मिनी टीवी के प्लेग्राउंड सीजन 3 में abhishek malhan के साथ मेंटोर के रूप में नजर आ रहे हैं। यूट्यूबर के फैंस इस शो को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी कर रहे हैं और फिलहाल खबर यह है कि manisha rani भी प्लेग्राउंड सीजन 3 में नज़र आई।
Subscribe now for all the latest and trending updates.